तो गाइस ये रहा एचपी का लैपटॉप और ये लैपटॉप है Ryzen 5 5500U वाली 15 इंच वर्जन जो कि HP 15s है। इसको अनबॉक्स करके देखेंगे इस बॉक्स के अंदर क्या क्या है और इसकी परफॉर्मेंस फुल जानेंगे और ये वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो लास्ट तक वीडियो को देखो। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। तो ये जो लैपटॉप है मुझे प्रोवाइड किया है कैश कंप्यूटर्स गुवाहाटी ने। अगर आप लोग गुवाहाटी से हो, नॉर्थ ईस्ट से हो, तो उन लोग का दो स्टोर है। एक तो आप लोग को गुवाहाटी के अंदर देखने को मिलता है और एक तिनसुकिया के अंदर देखने को मिल जाता है। और अगर आप लोग को कुछ भी IT accessories चाहिए, लैपटॉप हो गई, पीसी पार्ट चाहिए, आपको सेकंड हैंड लैपटॉप्स वगैरह चाहिए, तो सब कुछ वो डील करते हैं। आप लोग जाके एक बार विजिट कीजिएगा अगर आप लोग नॉर्थ ईस्ट से हो, या फिर आप ऑनलाइन उनके वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो, वहां से वो directly all over India ship करते हैं। और इन्फॉर्मेशन के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करना और लोकली हो तो विजिट जरूर करना। आज जो मेरे पास मॉडल है वो एचपी की तरफ से hp 15s EQ2040AU और ये बहुत ही ज्यादा फेमस मॉडल है। 15.6 इंच वाली अगर आप लोग ऑफिस पर्पस या फिर ऑल राउंडर पर्पस के लिए कोई lightweight laptop चाहते हैं, then this one is a perfect option under 55 के बजट। इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है 52 टू 55 के, तो आप ये देख लीजिएगा। और इसके साथ जो है आप लोगों को एक 6 कोर का सीपीयू मिलता है, तो ये चीज ध्यान रखना। तो चलिए झटपट इसके बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या चीजें देखने को मिलती है। तो बॉक्स को खोलते ही हमें यहाँ पे कुछ ज्यादा चीजें देखने को नहीं मिलती। एक साइड में हमें जो एक बक्सा देखने को मिलता है और ये अंडे की पेटी के स्टाइल में यहाँ पर लैपटॉप हमें देखने को मिलता है। यार ऐसी पैकिंग ना मुझे उतनी ज्यादा स्टडी नहीं लगती, लगता है कि कहीं अगर लग जाए तो टूट सकता है। तो पैकेजिंग के मामले में थोड़ी जो है ना लोअर साइड में है इन एचपी। साइड में हमें जो है यहाँ पे चार्जिंग अडाप्टर देखने को मिलती है, एक 65 वाट की चार्जिंग अडाप्टर है और यहाँ पे पावर इनपुट का केबल आप लोग को देखने को मिलता है। बाकी और कुछ चीजें नहीं है। एक लीफलेट है, आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, बाकी यहाँ पे और कुछ चीजें देखने को हमें नहीं मिलती है। ऐसा कुछ लैपटॉप हमें देखने को मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स। और अभी इस अगर लैपटॉप की फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो दिखने में तो बहुत ज्यादा क्लासी लग रहा है। सिल्वर कलर की ये ऑप्शन आती है और कोई अलग ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन में थोड़ी झांकते हैं। फर्स्ट चीज जो है यहाँ पे प्रोसेसर जो है Ryzen 5 5500U हमें देखने को मिलता है। रैम की बात करें आठ जीबी की आप लोगों को थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की रैम मिलती है एंड फर्दर अपग्रेड भी कर सकते हो अप टू सिक्सटीन जीबी तक। और साथ ही साथ यहाँ पे जो एनवीएमई पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिल जाती है और कोई भी एडिशनल स्लॉट वगैरह नहीं है जहाँ पे आप लोग अपग्रेड कर सकते हो, तो ये चीज ध्यान रखना। नेक्स्ट जो है यहाँ पर डिस्प्ले की बात करें 15.6 इंच की आप लोगों को डिस्प्ले मिलती है। बाकी इन डिटेल्स में बात करेंगे, बट ये था स्पेसिफिकेशन एक ओवरव्यू। बिल्ड की बात करें तो बिल्ड यहाँ पे कंप्लीटली प्लास्टिक बिल्ड है। यहाँ पे अगर आप लोग देखिए ध्यान से तो दिखने में लगता है एल्यूमिनियम की है, बट है नहीं। टच में भी लगता है कि मेटल है, बट मेटल है नहीं, ये एबीएस प्लास्टिक से बनाया गया है। बहुत ही सॉलिड प्लास्टिक है और दिखने में आप लोगों को प्रीमियम लुक प्रोवाइड करता है। हाँ, अगर ये गिर जाए तो कह नहीं सकते, बट यहाँ पे दिखने में तो बहुत ज्यादा प्रोफेशनल लुकिंग लैपटॉप है।
अभी बात करते हैं जो फ्लेक्स देख लेते हैं। इसकी टॉप लिड फ्लेक्स की अगर बात करते हैं तो टॉप लिड फ्लेक्स मिनिमल है, आप लोग को बहुत कम दिखाई देगा और इतना क्यों आप लोग प्रेशर दोगे तो अच्छी खासी यहाँ पे बिल्ड आपको मिल जाती है। अगर लिड को आप ओपन करते हो और यहाँ पे आप लोग स्क्रीन बेंडिंग टेस्ट वगैरह करते हो तो स्क्रीन वॉज स्टडी है, यहाँ पे कुछ भी आप लोग को वहाँ पे भी दिक्कत नहीं आएगी। और अंदर की तरफ अगर कीबोर्ड की बात करें तो वहाँ पे थोड़ी बहुत जो है आप लोग को दिखाई देती है कीबोर्ड फ्लेक्स, बट उतना ज़्यादा मेजर आप लोग को इशू वहां पर भी देखने को नहीं मिलेगा। अगर हिंज की बात करते हैं तो हिंज एचपी की बहुत सालों पहले खराब थी, बट अभी का हिंज जो है मुझे डिसेंट लगा, जो कि बहुत जल्दी खराब बिल्कुल ही नहीं होने वाला। तो ये चीज पॉजिटिव साइड में था। Build wise according to price मुझे सही लगी। एचपी की ब्रांड से है तो आप लोगों को कोई भी यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं होगी। उसके बाद लैपटॉप को खोलते हैं, हमें अंदर जो है स्टिकर्स देखने को मिल जाती है साइड में, तो वो एक राइजन का स्टिकर मिलता है जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, और एक रेडियन ग्राफिक्स का आप लोग को स्टिकर मिल जाता है, और साइड में एक स्टिकर लगाया गया है। इसके बारे में इन डिटेल्स बाद में बात करेंगे, परफॉर्मेंस वगैरह कैसी है। और अंदर की बात करें कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड देखो यार, हमें फुल साइज कीबोर्ड मिल जाती है जो कि सही चीज है, बट यहाँ पे बैकलाइट नहीं मिलता है, वो चीज मुझे बुरी लगी। उसके बाद ट्रैक पैड की बात करें तो ट्रैक पैड एक लंबा सा ट्रैक पैड है, छोटा सा है, बट यहाँ पे एवरेज क्वालिटी में कहूंगा, बट यहाँ पे रेस्पॉन्सिव बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे कुछ भी काम करते हो आप गेस्चर्स वगैरह तो कोई भी आप लोग को झंझट यहाँ पे नहीं आएगा if you are using a track pad. But recommendation है कि एक वायरलेस माउस वगैरह खरीद के एंजॉय करो यार, बहुत आसानी से आपको जो है मदद मिल जाएगी। उसके बाद बात करते हैं इनपुट आउटपुट पोर्ट्स की। तो यहाँ पे पोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो लेफ्ट साइड में हमें यहाँ पे देखने को मिलती है दो थ्री पॉइंट ओ की पोर्ट और यहाँ पे एक चार्जिंग पोर्ट हमें देखने को मिलती है। अगर राइट साइड की बात करते हैं तो यहाँ पे एक आप लोग को एचडीएमआई की पोर्ट मिलती है, एक टाइप सी की पोर्ट मिल जाती है, और टाइप सी का पोर्ट जो है यहाँ पे कोई भी चार्जिंग वगैरह सपोर्ट नहीं करता, मैंने टेस्ट करके देखा, तो ये चीज ध्यान रखना। नेक्स्ट जो है यहाँ पे आप लोग को एलईडी इंडिकेटर्स वगैरह मिल जाती है, थ्री पॉइंट फाइव एम की जैक है, और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को एक एसडी कार्ड रीडर भी मिलती है जो कि सही चीज है। बट एक चीज यहाँ पे मिसिंग है जो कि आर जे फोर्टी फाइव की जैक आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है, बाकी सब चीज आप लोगों को मिल जाती है। तो डिस्प्ले डिपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पे देखो 15.6 इंच के full HD anti glare display मिल जाती है, बट नॉट आईपीएस डिस्प्ले. यहाँ पे एसवीए डिस्प्ले आप लोगों को मिल जाती है, जिसका जो है डिसेंट आउटपुट आपको मिलता है। उतना मैं खास व्यूइंग एंगल नहीं कहूंगा, व्यूइंग एंगल उतनी ज्यादा ग्रेट नहीं है, बट एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है तो यहाँ पे आप लोग को जो है लाइट रिफ्लेक्शन वगैरह में उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इंडोर आउटडोर दोनों में अच्छी तरीके से आप यूज कर पाओगे। नेक्स्ट जो है इसकी अगर कलर एक्यूरेसी की बात करें तो 45% की एनटीएससी है। तो देखो इस वाले डिस्प्ले की ना उतनी ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है। अगर आईपीएस डिस्प्ले होता तो थोड़ी क्लैरिटी हमें मिल जाती, बट यहाँ पे एसवी है तो क्लैरिटी में थोड़ी कम है, बट ओवरऑल सारे टास्क आप लोग कर पाओगे, उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप लोग बहुत लो एंड लैपटॉप पहले यूज़ करते थे और ये आप ऑफिस टास्क या फिर प्रोग्रामिंग वगैरह करते हो तो इस पर कोई भी दिक्कत नहीं। हाँ, अगर आप लोग कलर रिप्रोडक्शन रिलेटेड काम करते हो, बहुत ही एक्यूरेट होना चाहिए, तो यहाँ पे ये डिस्प्ले उतना ज़्यादा कारगर साबित नहीं होगा। एक चीज़ देखो यार, डिस्प्ले तो मैं कहूँगा एवरेज क्वालिटी की है, बट यहाँ पे 15.6 इंच की डिस्प्ले विद पावरफुल प्रोसेसर नहीं मिलता है, तो ये 15.6 इंच की एचपी की तरफ से अच्छा एक पिक है जो 100% मेरी तरफ से तो मैं रेकमेंड करता हूं ये लैपटॉप। नेक्स्ट आती है कीबोर्ड। कीबोर्ड देखो, टाइपिंग एक्सपीरियंस की बात आती है तो टाइपिंग एक्सपीरियंस मुझे अच्छी लगी, और यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड मिसिंग है, ये बहुत ज़्यादा मेजर मिसिंग चीज़ है। और एक चीज़ है कि यहाँ पे सिल्वर कीज है, उसके ऊपर जो है ग्रे कलर की यहाँ पे जो है ना आउटलाइन दी गई है, तो इसकी मदद से जो है ना थोड़ी दिक्कत आती है। टाइपिंग करते वक्त ना वो एक्सपीरियंस जो है ना टाइपिंग की वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे कोई भी क्लिक की साउंड वगैरह नहीं आता है, तो आप लोग जो है कंफर्टेबली टाइपिंग वगैरह कर सकते हो। बट एक चीज़ मेजर मिसिंग है जो कि मुझे विजिबिलिटी में थोड़ी दिक्कत आती है, ग्रे में सिल्वर कलर में ग्रे कलर की एम्ब्रॉस की गई चीज़ें थोड़ी आंखों को चुभती है, बट इट्स ओके. आप दिन में तो आप आसानी से यूज़ कर पाओगे। रात के टाइम में मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा कि एक प्रोडक्ट आप खरीद लो, दो सौ तीन सौ रुपए के आसपास होगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके चेकआउट भी कर सकते हो। अगर वो इन स्टॉक रहता है तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं बैटरी की, तो बैटरी देखो 41 वाट आवर की यहाँ पे बैटरी है और यहाँ पे मुझे चार्जिंग इसको फुल करने के लिए जीरो से 100% तक यहाँ पे मुझे टाइम लगा वन आवर 45 मिनट्स के आसपास, दो घंटे आप कह सकते हो। तो यहाँ पर मुझे चार्जिंग आउटपुट जो मिला यहाँ पे 50% ब्राइटनेस में रखा था, बैटरी सेवर मोड ऑन था और साथ ही साथ यहाँ पे इंटरनेट कनेक्टेड था और साढ़े मैंने यूज़ किया तो छः घंटे के आसपास बैटरी, साढ़े पाँच से छः घंटे तक बैटरी बैकअप मुझे मिल गया। तो अच्छी बैटरी बैकअप है। अगर आप लोग नॉर्मल टास्क वगैरह करते हो तो कोई भी दिक्कत नहीं, हैवी इंटेंसिव टास्क करोगे तो मैक्स टू मैक्स तीन घंटे के आसपास चलेगा। बट बैटरी अच्छी है इसकी, जो कि यहाँ पे सेवन एन एम की प्रोसेसर है, उसके कारण से शायद बैटरी लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छी है इस लैपटॉप की। उसके बाद सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर देखो यहाँ पे आपको एम एस ऑफिस मिल जाती है जो कि बहुत ज़्यादा सही है। साथ ही साथ विंडोज टेन होम आपको मिलता है, तो उसमें भी कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगा। इन दोनों चीज़ आप लोगों को लाइफ टाइम फ्री मिल जाती है। वेट की बात करें दोस्तों वन पॉइंट सेवेंटी केजीज की वेट है, तो वेट ठीक ठाक मुझे लगी इस वाले लैपटॉप की, क्योंकि फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच बड़े साइज की आप लोग को डिस्प्ले मिल जाती है और एक फुल साइज कीबोर्ड भी है, तो थोड़ा वेट आप लोग को मिल जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं कनेक्टिविटी की, तो कनेक्टिविटी थोड़ा आउटडेटेड है। यहाँ पे देखो ब्लूटूथ की वर्जन जो है फोर यूज किया गया इंस्टेड ऑफ फाइव, जो कि अभी के टाइम में फाइव यूज कर रहा है, बट उतना मेजर आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। नेक्स्ट जो है यहाँ पे कनेक्टिविटी में वाईफाई फाइव है और वाईफाई सिक्स होना चाहिए था, बट वाईफाई फाइव इसके अंदर आप लोग को मिल जाती है, जो कि आप लोग को कोई भी उतना ज्यादा दिक्कत नहीं देता। मैं यहाँ पे जियो की इंटरनेट यूज कर रहा हूँ तो आप लोग देख पा रहे हो स्क्रीन के अंदर, यहाँ पे स्क्रीन में कोई भी आप लोग को जो इंटरनेट रिलेटेड इशू तो बिल्कुल ही नहीं आएगा। उसके बाद बात करें साउंड की, साउंड देखो बॉटम फायरिंग स्पीकर्स है और स्पीकर की क्वालिटी जो है बहुत ज्यादा सही लगी मुझे इस बार। और अगर आप लोग कोई गाने वाने सुनते हो, आप लोग अकेले रूम में हो तो आप एंजॉय कर पाओगे म्यूजिक को। बट अगर आप लोग एक लाउड बहुत सारे ऑडियंस के साथ मूवी एंजॉय करना चाहते हो तब ये चीज नहीं है। एक आप लोग को ब्लूटूथ स्पीकर मैं रेकमेंड करूंगा ताकि आप लोग को बहुत ज्यादा एनहांसिंग ऑडियो एक्सपीरियंस मिले, तो उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, देख सकते हो। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे माइक और वेबकैम टेस्ट की, तो ये रहा एक सैंपल, आप खुद जांच लीजिए।
तो ये जो आप लोग वीडियो देख रहे हो ये directly HP 15s Ryzen 5 5500U का वेबकैम है, जो कि 720p 30 FPS की वेबकैम है। और जो ऑडियो आप सुन रहे हो ये डायरेक्टली इसी का माइक जो है वो रिकॉर्ड करके ऑडियो यहाँ पे आप लोग सुन पा रहे हो। और साथ ही यहाँ पे वीडियो और ऑडियो दोनों यहाँ पे एडिटेड नहीं है, तो आपको जो है रॉ आउटपुट मिल रहा है।
नेक्स्ट बात करते हैं परफॉर्मेंस टेस्ट की। तो परफॉर्मेंस टेस्ट के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर टेस्ट किए, तो एक एक करके सारे सॉफ्टवेयर को देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे टेस्ट करने से पहले चार्जर प्लग्ड इन था और परफॉर्मेंस मोड जो था वो ऑन था। तो यहाँ पे सिनेबेंच की फर्स्ट स्कोर देखते हैं, तो आर ट्वेंटी थ्री की स्कोर की बात करें तो मल्टी कोर में यहाँ पे six four five zero points हमें देखने को मिलती है और सिंगल स्कोर में जो है यहाँ पे one one eight six point मिल जाती है। और आर फिफ्टीन की अगर बात करें तो यहाँ पे मल्टी कोर स्कोर जो है 1090 CB की है और यहाँ पर सिंगल कोर की परफॉर्मेंस है 179 CB। और ओपन जीएल की बात करें तो यहाँ पर 48.74 FPS प्रोवाइड करवा देता है। नेक्स्ट जो टेस्ट है वो है गीक बेंच की। तो गीक बेंच 5 यहाँ पे टेस्ट किया था और सिंगल कोर में यहाँ पे 1094 पॉइंट मिला और मल्टी कोर में यहाँ पे 4315 पॉइंट देखने को मिला। और यहाँ पे ओपन सीएल में आप लोग देख पा रहे हो 11579 पॉइंट देखने को मिली, जो कि अच्छी खासी स्कोर है। 11,000 के ऊपर की स्कोर एक डिसेंट स्कोर मानी जाती है। जैसे कि हमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है तो उसके मुकाबले ये बहुत ही अच्छा स्कोर है। अभी देखते हैं यहाँ पर जो मैंने क्रिस्टल डिस्क यहाँ पर डिस्क मार्क मैंने यूज किया था तो उसका स्कोर आप लोग खुद देख पा रहे हो। ऐसा कुछ रीड राइट स्पीड हमें देखने को मिलती है। जैसे कि आप लोगों ने स्कोर देखा, यहाँ पर स्कोर्स बहुत ज्यादा अच्छी खासी है। तो यहाँ पे मैंने वीडियो एडिटिंग टेस्ट किया, तो वीडियो एडिटिंग प्रीमियर प्रो के अंदर मैंने ट्राई किया तो टेन एटी पे सिक्सटी एफ पी एस आसानी से यहाँ पर रेंडर कर लेता है। बट फोर के क्लिप में जो है जब आप लोग टाइमलाइन स्क्रब करते हो ना थोड़ी लैग होती है। बट फोर के क्लिप मैंने फिल्मोरा के अंदर एडिट करके देखा तो वहां पर भी थोड़ा टाइम लेता है टू रेंडर, बट अच्छी तरीके से वहां पे आप लोग काम कर पाओगे। बट आप जो है ज्यादा एट के वगैरह एक्सपेक्ट मत करना, फोर के तक सीमित है। बट टेन एटी पे सिक्सटी एफ पी एस करोगे तो फ्लॉलेसली काम करेगा, आप लोग 100% यूज कर सकते हो। उसके बाद फोटो एडिटिंग की बात करें तो कोई भी दिक्कत नहीं है यार, फोटोशॉप 2021, 22 कुछ भी आए यूज कर लो, उस पर आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं। छह कोर बारह थ्रेड है तो मल्टीटास्किंग के कारण तो ये बहुत ज़्यादा सही साबित होता है ये लैपटॉप। और ये प्रोसेसर जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इंजीनियरिंग के एप्लीकेशन की, जैसे कि ऑटोकैड वगैरह, हाँ आप ऑटोकैड चला सकते हो, मैंने खुद चला के देखा, ये आसानी से चल जाता है इस वाले प्रोसेसर के अंदर। अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग अच्छी तरीके से करना चाहते हो या फिर आप हैवी एप्लीकेशन जैसे कि आप कोडिंग के एप्लीकेशन हो गया, एंड्रॉइड स्टूडियो वगैरह चलाना चाहते हो, सारी चीज़ें आप लोग कर पाओगे इसके अंदर। बट आपको जो है एक रिकमेंडेशन मैं दूंगा कि रैम को आप सिक्सटीन जी बी तक हो सके तो अपग्रेड कर लीजिएगा, उससे आपकी परफॉर्मेंस जो है बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाएगी। उसके बाद है गेमिंग टेस्ट। गेमिंग टेस्ट में मैंने दो टेस्ट किया, यहाँ पे एक है जी टी ए फाइव और एक सी एस गो। तो जी टी ए फाइव की बात करें तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे प्ले किया टेन एट्टी पी और यहाँ पे मुझे रिजल्ट जो है thirty to thirty five F P S के बीच में देखने को मिला, जो कि अच्छी खासी है। उससे अगर आप लोग लो कर सकते हो कुछ सेटिंग्स तो शायद से आप लोगों को फोर्टी प्लस एफ पी एस देखने को मिले, बट ठीक ठाक है। अगर कभी कभार एंजॉय करना चाहते हो, कुछ अलग गेम्स खेलना चाहते हो तो आसानी से खेल सकते हो। यहाँ पे देखो यार, मैंने वारजोन चलाने की कोशिश की थी तो उतना ज़्यादा वहाँ पे चलता नहीं है अच्छी तरीके से, तो ये चीज़ एक्सपेक्ट मत करना। बट हल्के फुल्के अगर गेम्स वगैरह खेलना चाहते हो, सीरीज खेलना चाहते हो या फिर आप कुछ भी सिंगल प्लेयर गेम वगैरह खेलना चाहते हो तो एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पे सी एस गो मैंने ट्राई किया तो सी एस गो एकदम फ्लॉलेसली, कहीं पे कुछ भी लैग मुझे नहीं लगा, तो वो भी आप लोग एक्सपीरियंस कर सकते हो।
मैं बहुत ज़्यादा गंदा खेलता हूँ यार, मेरी गेम प्ले को इग्नोर करना। अभी बात आती है फाइनल कंक्लूजन की। सारी चीज़ें तो मैंने बता दी, अभी कॉन्स के बारे में बताना तो बनता है भाई। यहाँ पे फर्स्ट चीज़ जो है, यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलती। दूसरी चीज़ ये आईपीएस डिस्प्ले नहीं है, बट डिसेंट डिस्प्ले आप यूज कर पाओगे 15.6 इंच के मुकाबले। उसके बाद नंबर थ्री कॉन जो है, यहाँ पे जो है ब्लूटूथ 4 यूज किया गया और वाईफाई 5, ये भी मेजर इशू नहीं है, बट कौन था तो बताना था, आप लोग को जानना था तो मैंने आप लोग को बता दिया। अभी बात करते हैं क्या ये लैपटॉप आपको लेना चाहिए। आप स्टूडेंट हो, बिंदास ये लैपटॉप ले लो यार, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपको 15.6 इंच का चाहिए, आपको एक फुल साइज कीबोर्ड चाहिए तो ये ले सकते हो। अगर छोटे साइज में चाहिए तो इसका ऑल्टरनेटिव है 14S, उसका भी रिव्यू आने वाला है नेक्स्ट, तो वो आप देख सकते हो। बट वो वाला लैपटॉप अच्छा है। अगर आपको बैकलाइट कीबोर्ड वगैरह भी चाहिए तो उस पर भी कौन सा यार, सब में कौन होता है, बट ये वाला लैपटॉप पर्टिकुलरली स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है। मल्टीटास्किंग अगर आप लोग बहुत करते हो, वीडियो एडिटिंग करना है या आपको थोड़े बहुत गेम्स वगैरह खेलना है, उतना ज़्यादा हैवी लैपटॉप नहीं चाहिए था, बट 15.6 इंच ही चाहिए था, तो then just go with it. आपको कोई भी जो है ना सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू तो बिल्कुल ही नहीं आने वाला, फ्लॉलेसली आप सारे टास्क कर पाओगे। तो ये चीज़ था रिव्यू मेरा, जो कि मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस थी। मैंने ये बहुत दिन यूज़ किया, एक सप्ताह से भी ज़्यादा मैंने इस लैपटॉप को लगातार यूज़ किया, तो मुझे कहीं पर कुछ भी लैग दिखने को नहीं मिला। तो अगर आप लोग परचेस वगैरह करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाके ग्रैब कर सकते हो ये लैपटॉप। और साथ ही साथ जो अगर लोकली बाय करना चाहते हो देन कैश कंप्यूटर्स गुवाहाटी जरूर विजिट करना। अगर तिनसुकिया से हो तो तिनसुकिया जाकर भी विजिट कर सकते हो, या फिर आसाम से हो, नॉर्थ ईस्ट से हो तो come Guwahati and purchase the laptop और तिनसुकिया विजिट करते हो तब भी ले सकते हो, या फिर ऑनलाइन भी आप ऑर्डर कर सकते हो। तो आई होप ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर कुछ भी करना है कर देना यार। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.